Bharat Ratna kya hota hai? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Bharat Ratna kya hota hai, इसकी शुरुआत कब हुई, इसे देने की प्रक्रिया क्या है और इसके साथ ही इससे जुड़ी हुई वो सभी महत्वपूर्ण बातें जो हम सभी को जाननी चाहिए, वो सभी इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Bharat Ratna होता क्या है। तो Bharat Ratna देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है, जो कि किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रीय सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। अगर कोई व्यक्ति कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और खेल के क्षेत्र में जो राष्ट्र होता है, जो देश होता है, उसकी सेवा में अगर महत्वपूर्ण योगदान देते हैं तो उन्हें Bharat Ratna सम्मान से नवाजा जाता है। अगर बात करें Bharat Ratna के शुरुआत की, तो Bharat Ratna देने की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ चौवन में तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी। और वर्ष उन्नीस सौ चौवन में तीन व्यक्तियों को, पहले सी राजगोपालाचारी, दूसरे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और तीसरे सी वेंकटरमन को यह पुरस्कार दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में जब पहली बार यह पुरस्कार दिया गया था तो उस वक्त तक जो मरणोपरांत पुरस्कार दी जाती है उसकी व्यवस्था नहीं थी, यानी कि Bharat Ratna को मरणोपरांत देने की प्रक्रिया नहीं थी, मरणोपरांत ये किसी को नहीं दिया जा सकता था। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ पचपन में Bharat Ratna को मरणोपरांत देने की व्यवस्था को भी जोड़ दिया गया, यानी कि वर्ष उन्नीस सौ पचपन से या उसके बाद ये प्रक्रिया ला दी गई कि किसी व्यक्ति को मरणोपरांत भी Bharat Ratna दिया जा सकता है। और वर्ष दो हज़ार तेरह तक, ठीक है, खेल के क्षेत्र में ये पुरस्कार देने की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन वर्ष दो हज़ार तेरह में ये प्रावधान किया गया कि खेल के क्षेत्र में भी जब किसी की जो जो राष्ट्रीय सेवा है वो अगर होती है, वो अगर सर्वोच्च प्रदर्शन करता है तो उसको Bharat Ratna सम्मान दिया जा सकता है। और वर्ष दो हज़ार चौदह में पहली बार खेल के क्षेत्र में भारत के मशहूर क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को पहली बार जो Bharat Ratna है वो दिया गया। अगर बात करें कि Bharat Ratna प्राप्त व्यक्ति को क्या-क्या मिलता है, तो Bharat Ratna जब किसी व्यक्ति को दिया जाता है तो उसको एक प्रमाण पत्र और एक मेडल दिया जाता है।
Bharat Ratna सम्मान में कोई भी धनराशि नहीं दी जाती है, यानी कि इस सम्मान में कोई पैसे नहीं दिए जाते हैं। लेकिन जो Bharat Ratna प्राप्त व्यक्ति है उसको भारत की जो वरीयता क्रमांक है उसकी सातवीं जो सूची है उसमें शामिल किया गया है। और इसके साथ ही Bharat Ratna प्राप्त व्यक्ति को भारत सरकार द्वारा और जो राज्य सरकार होती है उसके द्वारा कई सारी सुविधाएं दी जाती है। जैसे कि जो Bharat Ratna प्राप्त व्यक्ति होता है उसको रेलवे में मुफ्त यात्रा दी जाती है। इसके साथ ही उसको सरकारी कार्यक्रमों में शामिल होने का न्योता मिलता है। इसके साथ ही जो Bharat Ratna प्राप्त व्यक्ति होते हैं उनको राज्य सरकार द्वारा भी कई सारी सुविधाएं दी जाती हैं, टैक्स में छूट भी दिया जाता है। तो इस तरीके से कई सुविधाएं मिलती हैं। लेकिन अगर बात करें Bharat Ratna की तो उसमें एक प्रमाण पत्र और एक मेडल ही मिलता है, इसके साथ कोई धनराशि देने की व्यवस्था नहीं की गई है। अगर बात करें Bharat Ratna देने की प्रक्रिया की, तो Bharat Ratna देने के लिए किसी औपचारिक सिफारिश की आवश्यकता नहीं होती। बस इसमें प्रधानमंत्री जो होते हैं वो योग्य व्यक्तियों के नाम की सिफारिश जो होती है वो राष्ट्रपति को करते हैं और राष्ट्रपति द्वारा 26 जनवरी के दिन ये पुरस्कार उन व्यक्तियों को दे दिया जाता है। यानी कि इसके लिए कोई नियम नहीं है, कुछ ऐसा नहीं है कि इस तरीके से नाम जाएगा और फिर वो जा कर के Bharat Ratna मिलेगा, बल्कि भारत के प्रधानमंत्री जो होते हैं वो सीधे सीधे सिफारिश कर देते हैं राष्ट्रपति को कि इन व्यक्तियों को Bharat Ratna मिलना चाहिए और उन्हें Bharat Ratna दे दिया जाता है। एक वर्ष में अधिकतम तीन व्यक्तियों को Bharat Ratna देने की जो दिशा निर्देश है Bharat Ratna के जो नियम है उसमें, लेकिन दो बार यानी कि एक बार वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में चार व्यक्तियों को दिया गया और वर्ष 2024 में पांच व्यक्तियों को दिया गया, यानी कि दो बार ये नियम जो है इसके अलावा, यानी कि ये नियम तीन ही व्यक्तियों को देने का है, लेकिन इस नियम को साइड करके एक बार चार व्यक्तियों को और इस वर्ष यानी कि 2024 में पांच व्यक्तियों को Bharat Ratna दिया गया है। प्रत्येक वर्ष किसी व्यक्ति को Bharat Ratna दिया जाए ये आवश्यक नहीं है, ठीक है। Bharat Ratna जो होता है वो किसी व्यक्ति के जीवित रहने या फिर मरने के बाद भी दिया जा सकता है। इसके साथ ही Bharat Ratna जो है वो अपने देश के नागरिकों को या फिर विदेशी व्यक्तियों को भी दिया जा सकता है। Bharat Ratna जो है वो अगर बात करें विदेशी व्यक्तियों की तो जो हमारे यहाँ मदर टेरेसा थी उनको, इसके बाद खान अब्दुल गफ्फार खान को, और इसके साथ ही अफ्रीका के, साउथ अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला को भी Bharat Ratna दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से Bharat Ratna दिया जाता है।
तो अगर हम इन सभी चीज़ों को बहुत ही आसान शब्दों में समझने की कोशिश करें तो Bharat Ratna जो होता है वो देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है, जो कि राष्ट्रीय सेवा के लिए दिया जाता है। Bharat Ratna जो है उसको देने की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई और मरणोपरांत Bharat Ratna देने की व्यवस्था वर्ष 1955 में की गई। Bharat Ratna जो होता है वो भारतीय और विदेशी दोनों व्यक्तियों को दिया जा सकता है। Bharat Ratna के साथ में एक मेडल, एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। इसके साथ कोई भी धनराशि नहीं दी जाती है। तो Bharat Ratna से जुड़ी हुई ये सब महत्वपूर्ण बातें थी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबा वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियोज के बारे में, चैनल के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अब जाते जाते आपसे एक प्रश्न कि Bharat Ratna देने की शुरुआत किस वर्ष की गई, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल के बारे में कुछ कहना चाहते हैं, हमारे वीडियोज के बारे में कुछ कहना चाहते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पर, किसी और विषय पर वीडियो बनाऊं, तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई प्रश्न है, तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और हमारे वीडियोज़ को हर किसी के साथ शेयर कीजिए ताकि सब तक के महत्वपूर्ण जानकारियाँ पहुँचती रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।